A update sponsored by Winnie Cafe, Rewa's first certified veg bakery and 100% eggless. Address below AU Bank near College Chauraha, Rewa.
नमस्कार। मालवा निमाड़ क्षेत्र में बीजेपी और कांग्रेस एक्टिव मोड पर आ चुकी हैं। प्रदेश का इलेक्शन और कैंडिडेट का सिलेक्शन दोनों ही दलों के लिए बेहद अहम हो चुका है, लेकिन इससे पहले दोनों ही दल ये बात पुख्ता कर लेना चाहते हैं कि उनके द्वारा चयनित उम्मीदवार जिताऊ उम्मीदवार हैं या नहीं। कांग्रेस ने इसके लिए सर्वे का सहारा लिया, जिसके आधार पर पार्टी ये तय करेगी कि उसका उम्मीदवार कौन होगा। बता दें, बीजेपी इस बार कोई नया रिस्क नहीं लेना चाहती और एंटी इनकम्बेंसी वाली सीटों को छोड़कर बाकी जगह मौजूदा विधायकों को टिकट देने पर तरजीह दी जा रही है। हालांकि पार्टी के स्तर पर कयास लगाए जा रहे हैं कि कुछ हेरफेर बड़े शहरों में हो सकते हैं, लेकिन ऐसे में पार्टी फोरम का फैसला अंतिम माना जाएगा, ये तय है। जिताऊ उम्मीदवार ही हमारा टिकट का फॉर्मूला होगा, ये बात पूर्व मुख्यमंत्री दिग्विजय सिंह पिछले दिनों इंदौर में ही कांग्रेसी नेताओं से कहकर जा चुके हैं। दिग्विजय सिंह ने इंदौर के सांवेर सहित प्रदेश की छियासठ विधानसभाओं का सघन दौरा किया था, जहां पार्टी को हार का मुंह देखना पड़ा। वहीं दूसरी ओर कमलनाथ ने टिकट वितरण पर प्रेस, प्रेस वार्ता के दौरान ही कहा था कि हम अपने स्तर पर सर्वे करवा रहे हैं और टिकट उन्हें दिया जाएगा जो जिताऊ उम्मीदवार होंगे। इधर दिग्विजय सिंह ने अपनी सर्वे रिपोर्ट आलाकमान को सौंप दी है। वहीं कमलनाथ का सर्वे भी लगभग पूरा हो चुका है। ऐसे में अब पार्टी की राहुल सर्वे टीम एक्टिव हो चुकी है और अपने स्तर पर राहुल गांधी के खास नेता इंटरनल सर्वे करवा रहे हैं। ऐसे में सियासी गलियारों और कांग्रेस नेताओं में ये बात कौतूहल का विषय बनी हुई है कि क्या इस बार कमलनाथ और दिग्विजय के सर्वे को दरकिनार कर राहुल सर्वे पर पार्टी टिकट फाइनल करेगी। देखना जरूर होगा। बहुत बहुत धन्यवाद।
A update sponsored by Winnie Cafe, Rewa's first certified veg bakery and 100% eggless. Address below AU Bank near College Chauraha, Rewa.